Hello everyone, welcome to let's revise. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Types of curriculum. Curriculum के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, उसको डिज़ाइन करने के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं। तो यहाँ पे हम उन्हीं टाइप्स के बारे में बातें करेंगे। मैंने यहाँ पे जितने भी टाइप के curriculum होते हैं सबको इस वीडियो में कवर किया है। अगर कोई ऐसा है जो आपकी नज़र में है और यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन नहीं किया है तो वो आप, अ, कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं उसको एक्सप्लेन कर दूँगी। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम बात करते हैं लर्नर सेंटर्ड curriculum की, कि लर्नर सेंटर्ड curriculum क्या होता है। So learner centered curriculum revolves around the interest, needs, abilities, development level and life of learners. In short में मैं कहूँ तो जो लर्नर सेंटर्ड curriculum होता है वो ऐसा ही डिज़ाइन करा जाता है या इस बात को ध्यान में रख के डिज़ाइन करा जाता है कि उसमें जो भी हो वो लर्नर की, अ, लर्नर को प्रायोरिटी देते हुए किया जाता है। लर्नर का कैसा इंटरेस्ट है, लर्नर की क्या नीड है, लर्नर की क्या एबिलिटी है, ये सब कुछ मतलब पूरा जो भी है वहाँ पे सेंटर जो है वो आपका लर्नर ही है, मतलब उसी को देखते हुए ही पूरा curriculum डिज़ाइन किया जाता है। इसी का जस्ट ऑपोजिट होता है टीचर सेंटर्ड curriculum. अब अगर लर्नर सेंटर्ड curriculum में, अ, curriculum को डिज़ाइन करते हुए, अ, लर्नर की चीज़ों को हमने नोटिस किया तो यहाँ पर जो टीचर सेंटर्ड curriculum होता है उसमें जो सारा का सारा फोकस होता है वो टीचर पे होता है। ठीक है, students put all of their focus on the teacher. ठीक है, वो टीचर पे ही अपना फोकस रखता है, क्या वो पढ़ा रही हैं, क्या वो बता रही हैं। Teachers talks and the students listens. ठीक है, टीचर बोलता है, बच्चा सुनता है, उसी अकॉर्डिंगली, अ, जो स्टूडेंट होता है वो अपनी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता है। तो यहाँ पर जो मेन रोल प्ले कर रहा होता है वो टीचर कर रहा होता है इस टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। ठीक है, तो मतलब जो मेन सेंटर है वो आपका यहाँ पर टीचर है। जो, अ, हमने curriculum डिज़ाइन किया है वो टीचर को ध्यान में रखते हुए डिज़ाइन किया है, ना कि यहाँ पे हमने लर्नर्स पे फोकस किया है। देन आपका नेक्स्ट आता है subject centred. Subject centred curriculum is that founded upon the compose of separate and distinct subject. ठीक है, यहाँ पे पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड या उन पे फोकस करते हुए हम curriculum को डिज़ाइन करते हैं। बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं हमारे पास में, उनको देखते हुए कैसा सब्जेक्ट है और हर सब्जेक्ट से रिलेटेड उसका curriculum डिसाइड किया जाता है।
Then next है correlation of curriculum. Correlation is the recognition and establishment of relationship among various subject areas और फील्ड। इसमें हम ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पे जो, अ, curriculum बनाया जा रहा है वो आपका, अ, दो सब्जेक्ट्स को या डिफरेंट, अ, सब्जेक्ट्स को या फील्ड को लेकर के, अ, वहाँ पर आपको समझाया या पढ़ाया जा रहा है, वो फील्ड्स जो आपकी सेम ग्रेड पे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो इनका, अ, आपका सब्जेक्ट्स या फील्ड्स का रिलेशन होता है वो हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप होता है। जैसे अगर मैं बात करूँ कि बायो और केमिस्ट्री, ठीक है, तो हम बायो एंड केमिस्ट्री को एक साथ में दो सब्जेक्ट को आपस में, अ, कोरिलेट करके पढ़ा सकते हैं। Then आपका आता है कोर curriculum. देखिए कोर का मतलब ही होता है सेंट्रल या फिर heart, which means, uh, core curriculum is a projection of all basics, ठीक है, general training of the elementary schools. इसमें ये होता है कि इसमें जो भी आपको, जो आपके कॉमन सब्जेक्ट्स हैं, जो आपके जर्नल सब्जेक्ट्स हैं, उनको आपको इंक्लूड करना ही करना है, ठीक है। Learner has no options but to study the prescribed course और सब्जेक्ट, ठीक। Then आ जाता है आपका फ्यूज़न curriculum. फ्यूज़न का मतलब ही होता है फ्यूज्ड। अभी तो फ्यूज़न से आपको ये वर्ड से आप अननोन नहीं होंगे। फ्यूज़न मीन्स अगर हम बात करें तो देखिए दो पर, अ, डिफरेंट डिफरेंट, अम, डिशेस को मिला करके एक न्यू डिश बना दी जाती है, उसको फ्यूजन डिश बोल देते हैं। या दो अलग-अलग ड्रेसेस को हमने मिला दिया, इंडियन एंड वेस्टर्न को मिला करके बना दिया, तो that is also fusion. Dance भी हम कैसे कर देते हैं, हमने हिप हॉप के साथ में कुछ ऐसे आपका, अ, वैसा वाला मिला दिया है जो आपका स्टेट रिप्रेजेंट करता है। अगर हम उस टाइप का डांस एक साथ मिला देते हैं तो वो भी आपका फ्यूज़न डांस हो जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे फ्यूज़न curriculum में क्या करते हैं, इट कंबाइंस और fuses two other separate subjects into a new course. हम क्या करते हैं, हम दो अलग-अलग सब्जेक्ट्स को लेते हैं, ठीक है, इनको आपस में कंबाइन और फ्यूज़ करते हैं और एक न्यू हमारे पास में कोर्स जनरेट हो जाता है, ठीक है। जनरली क्या है, जैसे आपका, अ, साइकोलॉजी है, तो साइकोलॉजी विच इंक्लूड्स क्या क्या होता है उसमें, आपका biology, chemistry, uh, physics and social study, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं। Then है आपका enriched curriculum. Enriched curriculum refers to giving greater meaning to a curriculum by adding values. इसमें क्या होता है, जो आपका curriculum होता है उसको इनरिच्ड करता है, मतलब उसमें और वैल्यू देता है, उसको मॉडिफाई करता है और ज़्यादा डेप्थ और हमें उसमें वैल्यू ऐड करके उसको और बेटर प्रोवाइड करता है।
देन हमारे पास है sandwich curriculum. In this curriculum you have periods of study between periods of being at work. मतलब यहाँ पे है सिंपली कि जैसे आप कहीं पे भी स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आपको स्टडी भी करनी है दैट पर्टिकुलर ईयर्स जो भी आपके हैं स्टडी के, एंड उसके साथ में आपको प्लेसमेंट भी दी जाती है जहाँ पर आप जॉब भी कर सकते हैं किसी फैक्ट्री, कंपनी और वटेवर जहाँ पे भी आपको उन्होंने प्लेसमेंट प्रोवाइड की। तो मतलब आप अपनी स्टडी और अपनी जॉब दोनों को एक साथ में वहाँ पर कर रहे होते हैं। देन है आपका क्रैश curriculum. हम इसको क्रैश लैंड से या क्रैश लैंडिंग से ले सकते हैं। क्रैश लैंडिंग का मीन्स क्या होता है? Crash land in which landing has to be made in unfavourable circumstances. This implies that there is an urgent need to learn something. इसका मतलब है कि किसी भी प्रोग्राम को या आप सिलेबस को छोटे फॉर्मेट में कर देना, मतलब कि किसी भी कोर्स को कम ड्यूरेशन में कंप्लीट कर देना, जो कि आपका एक अच्छा खासा टाइम लेकर के कंप्लीट किया जा सकता था। देन है आपका disciplinary curriculum. Content is divided into separate and distinct subject such as language, science, maths and social study. इसमें कुछ भी नहीं है। डिसिप्लिनरी curriculum वो होता है जिसमें आपका डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन्स को हम सेपरेट करते हैं, अलग करते हैं और उसके थ्रू हम उस और फिर हम उसे लर्न करते हैं। देन है आपका integrated curriculum. Here teaching and learning based on both philosophy and practicality. It focuses on making connection for students, allowing, allowing them to uh, engage in meaningful activities that can be connected to real life. ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, जो भी आपकी लर्निंग होती है, टीचिंग होती है, वो आपकी फिलॉसफी एंड प्रैक्टिकल्स दोनों पे बेस्ड होती है। और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस इस पे किया जाता है कि जो बच्चा है आपका वो कुछ रिलेवेंट चीज़ों से कनेक्टेड रहे, जो उसकी एक्टिविटीज़ हों वो आपकी मीनिंगफुल हों और ज़्यादा से ज़्यादा रियल लाइफ से वो चीज़ों को सीख सके या कनेक्ट कर सके अपने आप को। देन आ जाता है इंटरडिसिप्लिनरी curriculum. इंटरडिसिप्लिनरी curriculum को मैं नॉर्मली आपको समझा देती हूँ। It involving more than one branch of knowledge. ठीक है, जैसे कि समझ लीजिए यू आपको एक कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ाना है यहाँ पे, बट आपको क्या करना है, जो और भी सब्जेक्ट्स की आपकी नॉलेज है यहाँ पे, आप उनको भी यूज़ कर रहे हैं उसमें उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को समझाने के लिए, बट आप अपनी एक प्रॉपर बाउंड्रीज़ के अंदर हैं, आपने अपनी बाउंड्रीज़ को पूरा क्रॉस नहीं किया है। जैसे कि अगर मैं एग्ज़ाम्पल दूँ तो आपने सुना होगा एजुकेशनल साइकोलॉजी। तो एजुकेशनल साइकोलॉजी में आपका थोड़ा पार्ट एजुकेशन का होता है एंड थोड़ा पार्ट आपका क्या होता है, साइकोलॉजी का होता है, तब आपकी जा कर के बनती है एजुकेशनल साइकोलॉजी। ठीक है, मतलब क्या है, देखिए एजुकेशन से भी हमने थोड़ा पोर्शन लिया इस कुछ नई चीज़ को सीखने के लिए, और हमने साइकोलॉजी का भी थोड़ा सा पोर्शन लिया, तो जाके बन गया हमारा एजुकेशनल साइकोलॉजी। ठीक है, बट इन दोनों ने ही अपना थोड़ा थोड़ा सा इसमें इन्वॉल्व किया है। बिल्कुल भी ये नहीं था कि वैनिश ही हो गया, कुछ नया ही हो गया, नहीं, थोड़ा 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 हमने एजुकेशन से लिया, थोड़ा हमने साइकोलॉजी से लिया, और फिर हमने उसको कुछ न्यू जनरेट किया है। तो हम इसमें सिंपली कह सकते हैं कि यहाँ पे ब्रांच ऑफ नॉलेजेस को कंबाइन करके पढ़ाया जाता है या पढ़ा जाता है या फर्दर यूज़ किया जाता है। देन है आपका मल्टी डिसिप्लिनरी। मल्टी से आप समझ सकते हैं कि मल्टी का मतलब ही होता है डिफरेंट डिफरेंट। ठीक है, जैसे आपका ये मल्टी डिसिप्लिनरी मैं इस फिगर से आपको समझा देती हूँ। ठीक है, यहाँ पे एक आपका इंडिविजुअल फील्ड है, ठीक है, और ये आपके डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन्स हैं। जैसे आपके स्कूल में है, ये आपका साइंस हो गया, ये मैथ्स हो गया, ये एसएसटी हो गया, इंग्लिश हो गया, ये सब कुछ डिफरेंट डिफरेंट हैं। तो इसमें क्या होता है, यहाँ पर इनकी आपस में ही स्पेशलिटी है, ये अलग-अलग हैं। ये अगर ज़रूरत पड़ती है तो जो ये आपका सेंटर है ये इनको एडवाइस करते हैं, बट ये अपने लेवल में रहते हैं, ये अपनी बाउंड्रीज़ में रहते हैं। ना ये तो इनको डिस्टर्ब करेंगे, ना ये इनको डिस्टर्ब करेंगे, ना ये इनको डिस्टर्ब करेंगे। ये आपका पर्टिकुलर स्कूल है, यहाँ पे सब अपने अपनी स्पेशलिटी के साथ में अपनी अपनी चीज़ों को सिखा रहे होते हैं, बट कोई भी एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं कर रहा होता है। बट इंटरडिसिप्लिनरी में हमने देखा कि उसमें वो क्या कर रहे थे, थोड़ा बहुत इंटरैक्ट कर रहे थे एक दूसरे से। ट्रांसडिसिप्लिनरी की बात करें तो ट्रांसडिसिप्लिनरी को हम इस तरह से बता देते हैं कि ट्रांसडिसिप्लिनरी में क्या होता है कि जो अदर फर्दर आपकी डिसिप्लिन्स थी वो क्या करती हैं, एक दूसरे में ही मिल जाती हैं और क्या करती हैं, कुछ नया जनरेट करती हैं। इनको हम एक फिगर से समझ लेते हैं। तो यहाँ पे इस फिगर के थ्रू हम मल्टी इंटर और ट्रांसडिसिप्लिनरी को समझेंगे। सबसे पहले मैं इसका फिगर ड्रॉ कर देती हूँ। मल्टी डिसिप्लिनरी का फिगर मैंने कुछ ऐसा बता के आपको बताया था। इंटर का आपका कुछ इस टाइप का था, ये थोड़ा सा वैसा हो रहा है but they are crossing their limits, ठीक है। और यहाँ पे ट्रांस में कुछ इस टाइप का है। तो आप बहुत ध्यान से समझिए, खुद देखिए कि मल्टी में क्या हो रहा है। ये एक पर्टिकुलर आपका स्कूल है, यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं, ये स्पेशलिटी है इनकी, ये डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन्स हैं। बट ये क्या कर रहे हैं, ये इनको दे रहे हैं सुविधा और साथ में ही अपने अपने स्पेशलिटी के अकॉर्डिंग पढ़ा भी रहे हैं। ये आपस में एक दूसरे को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, ठीक है।
अगर हम बात करें इंटरडिसिप्लिनरी की, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये आकर के मेन आपने, आपको ज़रूरत पड़ी तो आपने इनकी नॉलेज को भी यूज़ कर लिया, इसकी नॉलेज को भी यूज़ कर लिया, इसकी ज़रूरत थी तो आपने इसको भी यूज़ कर लिया। मतलब हमने डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस को अपने लिए यूज़ कर लिया, कंबाइन करके हमने वहाँ पर उस चीज़ को पढ़ाया। तो इसका मैंने आपको एग्जांपल दिया था एजुकेशनल साइकोलॉजी का, कि हमने वहाँ पर एक नया ही सब्जेक्ट जनरेट कर दिया। बट क्या हुआ कि हमने अपना जो हमारा एक वो था अस्तित्व, उसको हमने नहीं खोया। हमने हाँ समथिंग न्यू हमने बनाया है, बट हमारे पास एजुकेशन भी है, साइकोलॉजी भी है, हमने उन दोनों को मिला के कुछ नया बनाया। थर्ड हम बात करते हैं ट्रांस डिसिप्लिनरी की। तो ट्रांस डिसिप्लिनरी में देखिए क्या है, एक डिसिप्लिनरी आपकी पूरी जा कर के दूसरी डिसिप्लिन में एकदम से के अंदर ही चली गई। तो यहाँ पे क्या है कि समथिंग न्यू बन रहा है, डिफरेंट ही जनरेट हो रहा है इन दोनों डिसिप्लिन को बना के। मतलब कि अब जो बनेगा वो कुछ नया ही बनेगा, क्योंकि इन दोनों का तो कोई वैसा वो है ही नहीं है, जैसे कोई इनका आपस में रिलेशन ही नहीं बनता। अगर हम बात करें तो आपने सुना होगा बायोटेक, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी, ये दोनों ही फील्ड डिफरेंट हैं। बायोलॉजी अलग है, टेक्नोलॉजी अलग है। इन लोगों ने बायोलॉजी और टेक्नोलॉजी को मिला करके ही बायोटेक बनाया है। तो क्या हुआ, बायोलॉजी और टेक्नोलॉजी एकदम से ही मिक्स हो करके दोनों डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिनरीज थी, और फिर इन लोगों ने एक नई डिफरेंट ही आ, मतलब कुछ नया ही जनरेट कर दिया। सो I think अभी आप लोगों के लिए इजी हो। अगर अभी भी आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप हमें बता दीजिएगा, हम न्यू वीडियो के थ्रू आपको इसको समझा देंगे।